दोस्तों, मैं faraz malik, national prime time show में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सारी खबरें अपने देश की, शुरुआत उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi adityanath ने अब ऐलान कर दिया है कि उत्तर प्रदेश में इंजीनियरिंग और मेडिकल की पढ़ाई हिंदी में कराई जाएगी। पिछले हफ्ते की ही बात है कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी एमबीबीएस की पढ़ाई हिंदी में करने का ऐलान किया था। तो अब ये एक नया हमारे देश के अंदर इतिहास रचा जा रहा है, जहां पर मेडिकल और इंजीनियरिंग जैसी पढ़ाई हिंदी में कराई जा रही है। सरकारों के इस फैसले को आप लोग किस नजरिए से देखते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और जब अब मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में ये नियम लागू हो गया है तो धीरे धीरे करके देश के तमाम राज्यों में देखना ये नियम लागू हो जाएगा। फिलहाल अगली खबर भूकंप से जुड़ी है। बिहार के कई सारे शहरों में, साथ ही साथ गुजरात में भूकंप के झटके महसूस किए गए। आपको बता दें, कल नेपाल में भूकंप आया था, उसी भूकंप की वजह से बिहार के अंदर भी कई सारी जगहों पर झटके महसूस किए गए। खबरों के मुताबिक लोग काफी ज्यादा घबरा गए थे। राजधानी पटना में भी झटके महसूस किए गए। हालांकि गनीमत रही कि किसी की जान माल का नुकसान नहीं हुआ। इस साल बहुत ज्यादा भूकंप आए हैं। जितनी भूकंप की खबरें इस साल हमारे सामने आई हैं, पिछले कुछ सालों में हमने नहीं देखी। अब चलते हैं अगली खबर की तरफ। दो खबरें हैं और दोनों खबरें महिला अपराध से जुड़ी हैं। पहली खबर उत्तर प्रदेश के कानपुर से सामने आई। कानपुर में एक महिला की पांच साल पहले शादी हुई थी, लेकिन पांच साल से उसकी कोई संतान नहीं हो रही थी, बच्चा नहीं हो पा रहा था, जिसके चलते हुए उसका पति उसको टॉर्चर करने लगा। उसके ससुराल वाले भी बहू को टॉर्चर करने लगे। पति और ससुराल वाले बच्चे को लेकर ताना मारने लगे और कहने लगे कि तू मर क्यों नहीं जाती। बहुत ज्यादा टॉर्चर किया। एक दिन पति ने अपने दोस्त को घर पर बुलाकर अपनी पत्नी का बलात्कार करवाया और उसकी वीडियो भी बनाई। पत्नी के अनुसार पति ने अपने दोस्त रामकरण को घर पर बुलाया। घर पर बुलाने के बाद मेरे पति ने अपने दोस्त से मेरा बलात्कार करवाया और उसकी वीडियो भी बनाई। मैं चीखी चिल्लाई, लेकिन मेरे ऊपर किसी ने रहम नहीं खाया। वीडियो बनाने के बाद मुझसे कहा गया कि अगर तूने कुछ कहा किसी से तो तेरे इस वीडियो को सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया जाएगा। पत्नी को धमकी दी गई, लेकिन इसके बावजूद भी पत्नी ने जब इसका विरोध किया तो उस पति ने उस वीडियो को बदनाम करने की नीयत से वायरल कर दिया। महिला ने सचेंडी पुलिस के पास जाकर पंद्रह अक्टूबर को एफआईआर दर्ज कराई, जिसके बाद पुलिस ने आरोपी पति और दोस्त को गिरफ्तार कर लिया। दोनों लोग फरार हो चुके थे, गिरफ्तार करके जेल भेज दिया। तो आजकल हमारा समाज कितना गंदा हो चुका है, अपनी बहन बेटियों की, बीवियों की भी इज्जत लोग नहीं करते हैं और हौसले इतने ज्यादा बुलंद हैं कि कुछ भी गलत काम करने से पहले लोग कुछ सोचते भी नहीं हैं। बिल्किस बानो की तरफ चलते हैं। गुजरात की बिल्किस बानो, जिसके पूरे परिवार को उसकी आंखों के सामने मार दिया, उसका भी बलात्कार किया गया, वो प्रेग्नेंट थी। काफी लंबी लड़ाई लड़ने के बाद बिल्किस बानो को न्याय मिला और उसके ग्यारह दोषियों को उम्र कैद की सजा हो गई थी। लेकिन हाल फिलहाल ये ग्यारह कैदी फिर से चर्चा में आए, क्योंकि गुजरात सरकार ने गुजरात सरकार ने इनको अपनी जेल से रिहा कर दिया और ये कहते हुए रिहा किया कि इन लोगों का व्यवहार अच्छा था, इसलिए इनको रिहा किया जा रहा है। गुजरात सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में जवाब देते हुए कहा कि इनका व्यवहार बहुत अच्छा था और सभी से राय मशवरा करने के बाद, सभी की इजाज़त लेने के बाद ही इनको छोड़ा गया है। सबकी सहमति होने के बाद ही इन लोगों को जेल से रिहा किया गया। लेकिन कुछ खबरें अब सामने आ रही हैं, ये खबरें भी आपको बताना जरूरी हैं। बिल्किस बानो के दोषियों को उम्र कैद की सजा हो गई थी, लेकिन ये लोग पेरोल पर और जमानत पर तकरीबन एक हजार दिन तक जेल से बाहर रहे। पंद्रह साल बाद ये लोग छूटे हैं, लेकिन पंद्रह साल में एक हजार दिन ऐसे थे जब ये जमानत पर या पेरोल पर बाहर रहे जेल से। इसी दौरान अब मीडिया वेबसाइट ने एक बड़ी खबर ये छापी है कि जिस दौरान पेरोल पर ये लोग बाहर आए थे तो उसमें से एक शख्स ऐसा था जिसने बाहर आने के बाद एक और महिला से छेड़छाड़ की थी और इसके ऊपर दोबारा से महिला छेड़छाड़ के आरोप में मामला भी दर्ज कराया गया था। बिल्किस बानो के बलात्कार के आरोप में उम्र कैद हुई, पेरोल पर बाहर आया और बाहर आने के बाद एक बार फिर से इसने महिला के साथ छेड़छाड़ की। ये पूरी रिपोर्ट आपकी स्क्रीन पर है। कौन सी धाराएं इसके ऊपर लगी थी, किस तरह से इसने छेड़छाड़ की थी, सारी बातें आपकी स्क्रीन पर लगा रहा हूं। इसका नाम था चिमनलाल भट्ट। तो बिल्किस बानो के बलात्कार में तो ये जेल में बंद था, लेकिन एक मुकदमा छेड़छाड़ का और इसके ऊपर लग गया। लेकिन इसके बावजूद भी इसका व्यवहार जेल के अंदर बहुत अच्छा था, जिसके चलते हुए गुजरात सरकार ने इनको रिहा करवा दिया। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।